हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे YouTube channel cooking and home decor में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज फिर से आपके साथ बहुत यूजफुल टिप्स शेयर करूँगी, जहाँ पर सबसे पहला मेरा टिप्स है गुड़ को लेकर। गुड़ का सेवन तो हम सब करते हैं और जब हम गुड़ लेकर आते हैं तो क्या होता है, कभी-कभी एक महीने के अंदर ही ख़राब हो जाता है। गुड़ काला काला हो जाता है, इसका स्वाद वो भी ख़राब हो जाता है और कभी-कभी इसमें फंगस लग जाती है। उसका ही मैं टिप्स आपके साथ शेयर करूँगी जिससे कि हमारा गुड़ ख़राब ना हो। उसके लिए लिया है मैंने एयर टाइट बॉक्स और लिए हैं टिश्यू पेपर। तो गुड़ को क्या करेंगे, टिश्यू पेपर में, जहाँ पर देखिए मैंने टिश्यू पेपर लिया और इसमें गुड़ के पीस को रैप कर दें। गुड़ को अच्छी तरह से रैप करना है, इसमें जो हवा है वो बिल्कुल नहीं लगनी चाहिए। ऐसे यहाँ पर देखिए मैं गुड़ के पीस को ऐसे रैप कर दूँगी अच्छी तरह से ताकि इसमें हवा बिल्कुल ना लगे। तो सारा ही गुड़ ऐसे पीस में हम रख दें एयर टाइट बॉक्स में, तो जो हमारा गुड़ है वो ख़राब नहीं होता। अगर हम इस बॉक्स को फ्रिज में रखना चाहते हैं तो फ्रिज में भी रख सकते हैं, तो हमारा गुड़ है वो दो साल तक भी ख़राब नहीं होगा। हमें जितने भी गुड़ की ज़रूरत हो हम उतना निकाल कर फिर इसको बंद करके रख दें, तो काफ़ी टाइम तक हमारा गुड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। तो हम ये टिप्स फॉलो करके गुड़ को सेफ रख सकते हैं ताकि जो हमारे पैसे की वेस्टेज ना हो और हमारा गुड़ है वो ख़राब ना हो। बस छोटा सा ही टिप्स है, कोई ज़्यादा काम नहीं है, बस इस टिप्स को फॉलो करके हम गुड़ को सेफ रख सकते हैं। तो ये प्रॉब्लम जो गुड़ ख़राब होने की है वो जब बरसात होती है दिनों में काफ़ी आती है, तो हम जब भी गुड़ लेकर आएँ तो इस टिप्स को हम फॉलो कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए मैंने बॉक्स को ऐसे बंद कर दिया, बॉक्स को भी अच्छे से बंद करना है, इसमें भी हवा बिल्कुल नहीं जानी चाहिए। और नेक्स्ट टिप्स है ऐसी पानी वाली जो बोतल होती है उसको लेकर। देखिए हम गर्मियों में ठंडा पानी तो हमें काफ़ी पसंद होता है पीना, और उससे भी ज़रूरत होती है कि हम इसकी क्लीनिंग भी टाइम पर करें, क्योंकि हम इसमें पानी फ्रिज में रखते हैं तो बोतल की क्लीन करना भी बहुत ज़रूरी हो जाता है। उसका ही छोटा सा टिप्स है, देखिए जहाँ पर लिया है मैंने कोलगेट, जो भी आप घर पर पेस्ट यूज़ करते हैं वो आप इसमें डाल सकते हैं।
और इसमें पानी डाल दिया। अब इस बोतल को बंद करके अच्छी तरह से हम हिलाएँगे ताकि जो बीच में पेस्ट डाला था वो बिल्कुल मिक्स हो जाए। और जब अच्छे से मिक्स हो जाए तो हम 10 मिनट के लिए इस बोतल को ऐसे ही पड़ी रहने दें। और जब 10 मिनट के बाद इसको साफ पानी से फिर वॉश कर लें। तो अगर हमारी इस बोतल में स्मेल भी आती होगी तो इससे वो ठीक हो जाएगी। अगर हमारी बोतल पीलापन आ गया वो भी ठीक हो जाएगा। तो ये छोटा सा टिप्स फॉलो करके हम ऐसी पानी वाली जो बोतल्स होती हैं उनको क्लीन कर सकते हैं। और नेक्स्ट टिप्स है, ऐसे देखिए चश्मे होते हैं हमारे घर पर, तो जिनको चश्मे लगे होते हैं वो तो चश्मे लगाते हैं। तो क्या होता है कि ये लगाते लगाते भी इनमें भी डस्ट पड़ जाती है और फिर ये थोड़ा थोड़ा धुंधले हो जाते हैं, तो अच्छे से नज़र नहीं आता। तो मैं इसका भी, इसको क्लीन कैसे करें उसका ही छोटा सा टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ। देखिए इस पर भी मैं लगा दूँगी कोलगेट। जो भी चश्मा उस पर आप थोड़ी कोलगेट लगाकर टिश्यू पेपर की हेल्प से क्लीन कर सकते हैं और ये चश्मे हैं बहुत इजी तरीके से क्लीन भी हो जाते हैं। अगर इन पर भी थोड़ा पीलापन होगा वो भी ठीक हो जाता है। अगर आपको मेरे टिप्स अच्छे लगे हों लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। तो जिन्होंने मुझे सब्सक्राइब करके रखा है उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। जहाँ पर देखिए मैंने पेस्ट लगा ली थी, अब टिश्यू पेपर से अच्छे से चश्मे को क्लीन कर देती हूँ। जो पेस्ट ऊपर लगी है उसको क्लीन कर दें तो जो चश्मे हैं बिल्कुल नए के नए फिर से ही बन जाएँगे और अच्छे से ये क्लीन हो जाएँगे। अगर हमें थोड़ा सा हम टिश्यू पेपर को गिल्ला भी कर सकते हैं, हल्का सा आप पानी लगा लें, उससे भी ऐसे क्लीन कर सकते हैं। जैसे ये पेस्ट अगर आपसे निकले नहीं तो हल्का थोड़ा सा पानी की बूंद इसके ऊपर डाल दें तो फिर अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। ऐसे ही छोटे छोटे टिप्स फॉलो करके हम अपने इजी काम कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए ये चश्मा था मेरा बिल्कुल क्लीन हो गया। तो ऐसे जो चार्जर होते हैं ये भी हमारे घर पर होते हैं तो ये भी हम काफ़ी यूज़ करते हैं। इन पर भी कभी-कभी हाथ हमारे काफ़ी लगते हैं और ये भी गंदे हो जाते हैं। जहाँ कभी-कभी डस्ट पड़ती है तो ये गंदे हो जाते हैं।
इस, इसको भी हम कॉलगेट की हेल्प से क्लीन कर सकते हैं। जो भी पेस्ट आपके घर पर हो वो लगा सकते हैं। मेरे पास कॉलगेट ही है तो मैं जहाँ पर कॉलगेट का ही यूज़ कर रही हूँ। तो आपके घर पर जो भी पेस्ट हो आप उसका जहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पर देखिए मैंने थोड़ा सा पानी भी साथ में लिया है और हल्का हल्का अपनी फिंगर पर पानी लगाकर ऐसे पेस्ट अच्छी तरह से मैं यहाँ पर लगा देती हूँ। तो ये इसकी जो मैल होती है, डस्ट होगी, वो बिल्कुल साफ़ हो जाती है। तो ज़्यादा पानी से मैं वॉश नहीं करूँगी, सिर्फ हल्का उंगल की हेल्प से ही पानी लगाया था, बाकी थोड़ी पेस्ट इसके ऊपर लगा दी थी। तो इससे ये चार्जर बहुत अच्छे से साफ़ हो जाते हैं। और उसके बाद मैंने जहाँ पर देखिए एक टिश्यू पेपर जो लिया था उससे इसको क्लीन कर दूँगी। तो ऐसे ये भी हम बहुत इजी तरीके से क्लीन कर सकते हैं। और नेक्स्ट है जहाँ पर मैंने देखिए लिया है एक इनो का पैकेट। इनो के पैकेट को ऊपर वाली साइड से जहाँ से देखिए मैं इसको कट कर दूँगी। तो ऐसे कट करने के बाद जहाँ पर देखिए ऊपर वाली साइड मैंने इनो को कट कर दिया, इसमें एक डाल दूँगी कपूर की गोली। जहाँ पर देखिए कपूर डाल दिया। अब इसके ऊपर मैं लगा दूँगी सेलो टेप। सेलो टेप से ऊपर वाला जो ओपन पार्ट था उसको सील कर दूँगी। तो ये हमें अच्छे से ऐसे टेप लगाकर सील कर देना है। यहाँ पर देखिए मैंने टेप लगा दी और ऊपर वाला साइड बंद हो गया इनो का जो ओपन किया था। ऐसे ही बहुत सिंपल सिंपल टिप्स होते हैं, इनको हम फॉलो करके अपना जो काम है बहुत इजी तरीके से कर सकते हैं, जिससे कि हमारे पैसे की भी बचत होती है
और काम भी बहुत इजी तरीके से हो जाता है।
जहाँ पर देखिए जो कपूर की इसके बीच में गोली मैंने डाली थी उसको थोड़ा सा तोड़ दिया है। ये सीजर से सीजर वाले बैक साइड से ही मैंने इसको तोड़ दिया बीच में। अब इसके ऊपर एक सुई से मैं छोटे छोटे होल कर दूंगी। जहाँ अब ये पैकेट रखना है हमने जो टॉयलेट का वाटर टैंक होता है उसके बीच में। इसको रखने से जब हम फ्लैश करेंगे तो जो पानी इसमें से निकलेगा उससे जो बैड स्मेल होगी वो भी दूर होगी और टॉयलेट शीट क्लीन हो जाएगी।